अलो नमस्कार और टिक टार आरी चीज़ आप एक बारी चेक करिए कि यहां पर बहुत ही ज्यादा खत्रा बात का बना हुआ है पिछले एक डेड़ महीं तीसरी बक्री जो है वह बता रहे हैं वह भी घायल है और उसके लिए दवा का इंतजाम यहां पर किया गया है तो इतना ध्यान नहीं अपनी बक्री बॉडिगाड फिलाल हमारा पीछे है और इसको हम पीछे रखेंगे जब तक जंगल जो है मारा समाप्त नहीं हो जाता है तो गाइस आप चलते हैं हुआ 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 है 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 कि अच वर्यों हमशकर अब आरग मौनिंग वागा था आप कई पार बाल फिर से मेरे यूटूब तेन अब राइट अड़क्राइध में तो फिलाल सुबहें के बिज़ें हैं साड़े साथ विदियो शुरू हो रही है वह रही हमारे गाउं के सब्सक्राइब अब कुद्यार सारी जहां हमने मंड़ा बोर रहा है ज़ी अपनी दोस्तों को बदा रहे हैं अब अब कर अब मगाई बुर्वाट वोड़ा अब को लोर्ट अब भल्दानिया अंब मेकल वते लेन्ड रोड़नीदे चार वड़ कमील तूमार रिखादेशिए अजिए अभारफ कि अभुआ बाष दा चाल ना। जुड़ा उल्ड है पक्या पर है जी पोंटेकर दीकिल्फ क्या बहुरा ना? क्या क्या बहुरा रखेट कई? क्या बोला ना? यह जी आप अका नाफ है आ पत्पाल्ब है आपरी चेक ही है तेलपून में चल गया हम लागी है है अलो है नमस्कार और टिक टाक है इस तरह हमारा जो तो मंडवे में दन्या लगाना के बाद अभी हम जा रहें स्वाप के ओर तो हमें जॉइन के हैं यहां से अरिका गियू और राजबाई ने तो जो हमारा बैल मना था उसके सांद के जो दूसरा बैल बचाओ था वह भी मर गया था तो दफना ने आये थे बहुत दूर-दूर स अब भी हम निकले अब सौप के ओर इसके बाद हम एक और बड़ी घटना के बारे में बताएंगे आपको चलते हैं तो यहां पर जो है एक बहुत बड़ी दुरगटना हुई बहुत बड़ी दुरगटना मानके चलो कि जो मैं आपको इससे पहले जो वीडियो में दिखाए था बाग का खत्रा बना हुआ है तो परसो साम रात को यह साम के टाइम कभी भी जब बक्रिया अंदर चुले जाती है हमारी गौसाल में जो है बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है तो कम से कम पंद्रह एक बीस दाइस कर नुक्सान उने हुआ वहां पर तो अभी हम जा रहे हैं तो दिखाते हैं आपको कहां पर कहला स्वाई की छनी है और कहां पर बक्रिया उन्हें उसके बाद मिली सुबह आपको पहले सचेद किया था कि साबदान रहे और लेकिन तो थे ही क्योंकि दर्वाजे अगरे सब कुछ बं थे अच्छे से थे लेकिन अब किस्पत नहीं है तो फिर क्या करें बाग इतना ही तीज है तो दर्वाजे ही तो दोड़ के ले गया फिर तो खेलाज भाई की चन तो से पहले देखे आप यहां का जंगल जो यह वाला जंगल जो बहुत खतरनाग जंगल है तो यह हमारक घर का रास्ता है यहीं से हम घर जाते हैं आप अच्छी लग जंगल यहां पड़ता है और यहां पर जो ही आपको दिख रही है इसके उपर किरपाल है वही है कैलास भाई की गौसाला और इनकी छोटी बीटिया है तो अब आपको सीधा हम लेके चलते हैं गौसाला के पास आपका टाइम जाला बरवाद नहीं करते हैं यह जंगल जो है बहुत दी बड़ा और घणा जंगल है ऐते लिख गौसाले यहां पर यहां पर इस वाली हूस यह suis यह अंगे ऑफिकर दिया गया है दो बख्री यहां से उठा के लेगा एक बुक्री थी तो यह है डादा जी और जिसेट नुख्राण कर लो और यह हमारे हैं और यह हमारे ऑप तो तीसरी बक्री जो है वो बता रहे हैं वो भी घायल है और उसके लिए जो है दवा का इंदजा मियां पर किया गया है तो इतना ध्यान आपनी बक्रियों का रखते हैं चला पुम्तारा ठीक पिर हां आँचे भी तो सुनने में आया था दो बक्रिया जो है मलग वो तो जिन्दा ही मार दी थी वो बागने और वो काफी ज़्यादा दूर जाके मिली है लोगों को ऐसा भी नहीं है कि हमने ऐसी छोड़ दिया लेकिन उनकी जांस पर्थाल की और उनने ढूंड़ा तो दो बक्रिया जो थे मिल और एक की बॉड़ी जो है लगवल लगवल आदे से ज़्यादा मिली थे अभी दादा जी के दौरा हमें यह सुनने को मिला है कि तीसरी बक्री जो है उस पर हलके से नाखुन वगरा जो है लगे हुए है मक्रिया हमने आपको इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि बक्रिया जो ह अब इस तरीके की जो है घटना यहां पर घटी और हमारा जो है रास्ता घर जाने का सामको कभी अगर हमारे पास बाइक नहीं होती है यह गाड़ी से हम नहीं जाते तो सामको हमारा पैदल रस्ता यही है जे रस्ते अभी हम आ रहे हैं और दिन में भी अब इतना डर हो चु है तो इस घटना को बाग ने अंजाम दिया था रात करीब दस साड़े दस वजे के बाद और यह जो जंगल आप देख रहे हैं के गौसाले के बिलकुल ठीक नीचे पड़ता है और यहां भी गौसाला है लेकिन इस गौसाले में कोई जानवर अभी रहता है ने और साय अग के नीचे जो किनारे होते हैं वहां पर जो है एक बकरी मिले उसके फिर फचास मेंटर आगे जाके दूसरी बकरी मिले तो बहुत ही खतरना कि जंगल भी है और अगर आपके बास टॉर्च वगर है नहीं रात में आप सपर नहीं कर सकते हैं इस रस्ते पर कुईकि बहुत चलते हैं हर्यार फंटार बढ़ात तो कि अपना भोधन अगर बाग ऐसे छोड़ ऒन तक तो अब हमने राजा भाई को कर दिया है अब खुद से आगे क्योंकि यहां से जंगल हो चुका है समाब अब हमें कोई खतरा नहीं कोई भैने कोई हमारा अभी फिला कुछ नहीं कर सकता है अब हम जो है खुद सेर बनके जा रहे हैं दाजा के पीछे भाई तो जाले यार दोड़ ले तो हम आपको जरूर दिखाएंगे फिलाल आप इस तरीके से जो है नजारा ले सकते हैं गराम मिनियल टॉंडियल बाग लेका तो सारे जो है पंदित लोग यहां पे रहते हैं काभी अच्छा खूब सूरत यह गाउं अलमोडा चिले के शैल्दे ब्लॉक में यह गाउं पड़ इसलिए चलने की आदद नहीं और आल सी हमने आपको सायद दिखाया भी था यह अज इस तरह के से कैलाज भाई का नुक्सान हो आप लोग का उस तरह के से नुक्सान नहों तो इसलिए सतर्क रहे सावधान है अपनी गौसाला का जो है अच्छे से एक बारी जो है नजर मार क्या है यहां आपने ठीक तरीके से जो है दर्वाजी वगरे बंद किये हैं नहीं किये हैं कहां से आपको दिक्क्त आ रही है वह सारी चीज आप एक बारी चेक करिए कि यहां पर बहुत ही ज्यादा खत्रा जो है बाग का बना हो है पिछले एक डेड़ महीने से और अभी ए आप से हम लेते हैं दो चार पोलम अभी दिन में बहुत खतरा रहा है तो मैं खा रहा हूं यह मैंने तोड़ा एक अपने लिए तो ताओ जी आवज मारें खटे-खचे लेकिन हमें तो खाना भई यह बोड़ा पोलम उखाजो एर पागी हैं यह गिरा हुआ है साहर अभी गिरा हुआ है इसको भी चेक करते हैं तो हमने जारा ने खाली दो दाने लिए दो ने रफ पांच होगे गाई है यह हमने उठाए रहा